चिड़िया ने अपने घर के पास ही केलों के कुछ पौधे लगा रखे थे। चिड़िया केलों के उन पौधों की अच्छे से रक्षा करती, उन्हें समय पर पानी देती, उनकी देखभाल करती। और फिर एक दिन आ ही गया जब उन पौधों पर ढेर सारे केले लग जाते हैं। मम्मा, ये केले तो बहुत ज्यादा हैं, हम इन्हें क्या करेंगे? कुकू बेटा, अब हम ये केले दूसरे पक्षियों को बेचा करेंगे और जो पैसे मिलेंगे उनसे घर चलाएंगे और अगली फसल की तैयारी करेंगे। फिर चिड़िया जंगल के रास्ते में केलों की रेहड़ी लगा लेती है। चिड़िया सारा दिन अपने केले बेचती और शाम को अपने बेटे के साथ अपने घर चली जाती। फिर एक दिन साथ वाले जंगल से एक चील चिड़िया के पास आती है। चिड़िया, मेरी भी दूसरे जंगल में फलों की दुकान है, मैं अच्छे अच्छे फल बेचती हूँ। आपके केले तो बहुत ज़्यादा हैं, अगर उन्हें समय पर ना काटा गया तो सारे केले खराब हो जाएंगे। हाँ चील बहन, ये डर तो मुझे भी है, मगर क्या करूं, इस जंगल में केले ज़्यादा नहीं बिकते। मैं इसीलिए तो आई हूँ, आप ऐसा करें, कुछ केले मुझे दे दिया करें, मैं वो केले अपनी दुकान पर रख कर बेच दिया करूँगी और आपके पैसे आपको दे जाया करूँगी। चिड़िया को चील की ये बात बहुत पसंद आती है और चिड़िया मान जाती है। फिर दूसरे दिन चील अपने नौकर कालू कौवे से कहती है, कालू कौवे जल्दी जाओ और चिड़िया से केले ले आओ।
जी मालकिन, मैं अभी जाता हूँ।
फिर कालू कौवा जल्दी से वहाँ से चला जाता है।
चील मालकन ने भेजा है, मैं उसका नौकर हूँ, केले लेने आया हूँ।
हाँ मुझे पता है, चील दी ने मुझे सब बताया था। मैंने इस टोकरी में केले डाल दिए हैं, आप ये केले ले जाएं।
ये ले पैसे।
फिर कालू कौवा वो केले लेकर वहाँ से चला जाता है। कालू केलों की टोकरी उठाए उड़ा जा रहा था। केलों की मीठी मीठी खुशबू से कालू कौवे के मुंह में पानी आ रहा था। फिर कालू एक जगह टोकरी रखकर बैठ जाता है।
इतने सारे केले हैं, अगर मैं इन केलों में से दो चार खा लूं तो चील मालकन को भी नहीं पता चलेगा और चिड़िया को भी नहीं पता चलेगा।
ऐसा सोचते हुए कालू टोकरी से केले निकालकर खाने लगता है। वो पेट भर कर केले खाता है और फिर से उड़ता है।
कालू नौकर, तुमने बहुत देर कर दी आने में। मालकिन, रास्ते में ट्रैफिक बहुत ज़्यादा थी, मैं बहुत धीरे धीरे से उड़ते हुए आया हूँ।
फिर चील वो केले अपनी दुकान पर रखकर बेचने लगती है। चील की दुकान नदी के पास थी, इसलिए जो भी पक्षी नदी पर आता वो केले लिए बिना ना जाता, इसलिए चील के केले अच्छे बिकते थे। फिर तो हर रोज कालू कौवा चिड़िया से केले लेता, रास्ते में जी भर के खाता और चील के पास पहुंच जाता।
कालू, मैंने कभी गिने नहीं केले, मुझे लग रहा है चिड़िया हमें केले थोड़े दे रही है। मैं आज ही चिड़िया के पास जाती हूँ। हाँ मालकिन, वो चिड़िया ऐसी ही है, वो टोकरी में केले थोड़े डालती होगी। आप जाएं और उससे पूछें।
फिर चील चिड़िया के पास जाती है। चील दी, ऐसा कैसे हो सकता है? मैं तो हर रोज टोकरी में केले गिनकर डालती हूँ, बल्कि मेरा बेटा गिनता है केले।
तो फिर मेरे पैसे क्यों हर रोज कम होते हैं?
चील दी, आप अपने नौकर पर नजर रखें, मुझे तो ऐसा लगता है वही कोई गड़बड़ कर रहा है।
मैं देखती हूँ।
फिर चील जब दूसरे दिन कालू को केले लेने के लिए भेजती है तो एक लाठी लेकर कालू के पीछे पीछे छुप कर जाती है।
चिड़िया, दो चार केले ज्यादा डाल देना, मालकिन कहती हैं कि केले थोड़े होते हैं।
मैं तो हर रोज कुछ केले ज्यादा ही डाल देती हूँ। मालकिन चील भी छुपी हुई सब देख रही थी। वो आज कालू कौवे पर नजर रखे हुए थी। फिर कालू कौवा केले लेकर वहां से उड़ता है। रास्ते में कालू का मामा जी भी कालू को मिल जाता है।
मामा जी, अच्छा ही हुआ जो आप आ गए, चलो मैं आपको फ्री में केले खिलाता हूँ।
फिर वो एक जगह रुक जाते हैं। चील भी थोड़ी दूर आकर छुप जाती है।
मामा जी खाओ, मालकिन को कभी भी पता नहीं चलेगा कि आधे केले तो हर रोज मैं रास्ते में ही खा लेता हूँ। कालू, ऐसी नौकरी तो मुझे भी ले दो, बहुत मजा आता है ऐसे मुफ्त का माल चोरी चोरी खाने में। मामा जी, नौकरी करने की क्या जरूरत, आपका भांजा है ना, आप हर रोज इसी समय यहाँ आ जाया करें, दोनों मामा भांजा बैठकर पेट भरा करेंगे।
फिर वो दोनों मजे मजे से केले खाने लगते हैं। वो दोनों क्या जानते थे कि आज केलों के साथ साथ वो मार भी खाने वाले थे। चील भी लाठी पकड़कर झाड़ियों से निकलकर आ जाती है। नमक हराम नौकर, मैं खिलाती हूँ तुम्हें ऐसे चोरी के केले, मुझसे मांग कर भी खा लेते हो और चोरी भी। तुम्हारा पेट है या कुआं जो भरता ही नहीं।
मैं तो आज ही आया हूँ बहन, मुझे ना मारना। मालकिन, मालकिन, आज माफ कर दो, फिर ऐसा नहीं करूँगा।
मगर चील कालू की एक नहीं सुनती और लाठू से कालू कौवे और उसके मामा की खूब पिटाई करती है। मामा जी तो भाग जाते हैं, मगर कालू को चील अपने साथ ही ले जाती है और ऐसे कालू कौवे की चोरी पकड़ी जाती है। दूर किसी जंगल में सभी पक्षी अपने अपने परिवार के साथ बहुत खुशी का जीवन बिता रहे थे। उसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी भी रहते थे, जो अपने बेटे किकी की वजह से बहुत परेशान थे, क्योंकि उनका बेटा कोई भी चीज शौक से खुश होकर ना खाता। वो हर खाने वाली चीज को जाया कर देता, आधी खाकर आधी फेंक देता। आज तो वो सुबह से रोए जा रहा था और एक नई और अनोखी जिद कर रहा था।
मुझे नहीं पता मम्मा पापा, मैं खाऊंगा तो सिर्फ मैंगो खाऊंगा, मुझे कहीं से भी मैंगो ला कर दें।
कीकी बेटा, जंगल में ठंड का मौसम चल रहा है और इस मौसम में मैंगो नहीं होते। बेटा, हम आपको कहाँ से मैंगो ला कर दें?
तो फिर मैं भूखा ही रहूंगा, मुझे मैंगो चाहिए, मैं मैंगो ही खाऊंगा। बेटा समझ जाओ, हर फल का कोई मौसम होता है और मैंगो तो गर्मियों का फल है, सर्दियों में मैंगो नहीं होते।
मगर वो छोटा बच्चा कोई बात मानने को तैयार नहीं था। चिड़िया जो कबूतर के पास में ही रहती थी, वो कबूतर के बेटे की रोने की आवाज़ सुनकर वहाँ आ जाती है। मैं कब से सुन रही हूँ किकी बेटा, आप क्यों रोए जा रहे हैं? चिड़िया बहन, क्या बताऊँ, घर में इतना भोजन है, मीठे फल भी हैं, मगर किकी मैंगो खाने की जिद कर रहा है। अब आप ही इसे समझाएं कि इस मौसम में हम इसे मैंगो कहाँ से ला कर दें। चिड़िया बहुत सियानी थी, वो किकी को सबक देना चाहती थी, इसलिए वो किकी से कहती है, किकी बेटा चलो आप मेरे साथ चलें, मैं आपको कहीं से मैंगो ढूंढ कर देती हूँ।
मगर चिड़िया बहन, इस मौसम में।
कबूतर भैया, आप किकी को मेरे साथ आने दें, मुझे पूरा विश्वास है किकी सब समझ जाएगा। फिर चिड़िया किकी को अपने साथ लेकर जंगल में चली जाती है। थोड़ी दूर बुलबुल का घर था। चिड़िया किकी को साथ लेकर बुलबुल के घर जाती है। बुलबुल ने चूल्हे पर एक देगची रखी हुई थी और उसमें उसने पानी में एक बेरी का फल डाल रखा था। बुलबुल बहन, आप अपने बच्चों के लिए क्या बना रही हैं? बहन चिड़िया, क्या बताऊं, ऐसे ठंड के मौसम में कुछ भी खाने को नहीं मिल रहा है। मुझे एक बेरी का फल मिला था, मैंने सोचा हम सब इसे ही पका कर खा लेते हैं।
बेरी का फल और वो भी इतने सारे पानी में आप पका रही हैं, वो क्यों आंटी?
चिड़िया यही दिखाने के लिए तो उसे यहाँ लेकर आई थी। बेटा, हमारे घर में और कुछ भी खाने को नहीं है, मगर हम गरीब पक्षी क्या करें, पेट भी तो भरना है, इसलिए जो भी मिलता है उसे बांट कर खा लेते हैं। किकी बेटा, आपके घर में तो ढेर सारा भोजन है और फिर भी आप अपनी मम्मा और पापा से मैंगो खाने की जिद कर रहे हैं। चलो मैं आपको कुछ और दिखाती हूँ। फिर चिड़िया किकी को साथ लेकर मिट्ठू तोते के घर जाती है। अब कैसे हैं तोते भैया आप?
क्या बताऊं चिड़िया बहन, मेरे घर में सब कुछ है, भोजन भी है, मगर मैं खा नहीं सकता। मुझे तीन दिन से सख्त बुखार है, डॉक्टर ने कुछ भी खाने पीने से मना कर रखा है। क्यों? वो क्यों मिट्ठू अंकल, आपको डॉक्टर ने खाने से मना क्यों कर रखा है?
क्योंकि मैं अगर थोड़ा सा भी कुछ खा लूं तो मेरे पेट में दर्द शुरू हो जाता है, मैं बहुत तकलीफ में किकी बेटा, आपके घर में तो कोई भी बीमार नहीं है, आप सब स्वस्थ हो, फिर भी आप भगवान का शुक्र अदा नहीं करते हो। मैंगो नहीं तो क्या हुआ, आपके घर में तो और भी तरह-तरह के भोजन हैं जिन्हें आप खा सकते हो। आप ये सब भूलकर केवल मैंगो खाने की जिद कर रहे हो। किकी चिड़िया की बात सुनकर खामोश रहता है। फिर चिड़िया किकी को साथ लेकर थोड़ा आगे जाती है, जहां एक टूटे हुए घोंसले में एक कौवा और कौवी बैठे हुए थे। गोरी बहन, क्या हो रहा है?
क्या बताऊं चिड़िया, तीन दिन से भूखे हैं। जब से ठंड शुरू हुई है हमें कुछ भी खाने को नहीं मिल रहा। आज भी मैं पूरा जंगल घूम कर आया हूँ, हर तरफ बर्फ ही बर्फ है, कहीं से भी कोई दाना नहीं मिला।
किकी बेटा, किसी के पास भोजन थोड़ा है और किसी के पास खाने को कुछ भी नहीं है। कोई बीमार है तो कोई परेशान, और एक आप हो कि आपके पास सब कुछ है और फिर भी आप अपने मम्मा और पापा को तंग कर रहे हो। ये सब देखकर किकी रोने लग जाता है।
आंटी, मेरी आंखें खुल गई हैं। मैं तो इन सब पक्षियों से बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहा हूँ और फिर भी मैं शुक्र नहीं करता। मैं शर्मिंदा हूँ अपने मम्मा पापा से भी और ख़ुद से भी। प्लीज़ मुझे घर ले जाएं।
हाँ बेटा, मैं यही चाहती थी कि आप ऊपर वाले की दी हुई हर चीज़ का शुक्र करो और बेमौसम के फल मांगकर अपने मम्मा और पापा को तंग ना करो। फिर चिड़िया किकी को साथ लेकर उसके घर वापस चली जाती है। किकी घर जाकर अपनी मम्मा से कुछ चावल लेकर मज़े मज़े से खा लेता है, क्योंकि अब उसे भूख भी लग गई थी।
मम्मा पापा सॉरी, आज के बाद मैं आपको कभी तंग नहीं करूँगा, क्योंकि इस जंगल में बहुत से ऐसे पक्षी हैं मैं जिनसे बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहा हूँ।
फिर कबूतर और कबूतरी चिड़िया को धन्यवाद बोलते हैं कि उसने किकी की सोच को बदल दिया था।